Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 1018 टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 101 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। क्वेश्चन नंबर वन है असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव के बारे में। तो 16 जनवरी 2024 को किसे असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव सम्मान के लिए चुना गया है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, अनिल अग्रवाल, रतन टाटा या रंजन गोगोई। असम वैभव 2024 रंजन गोगोई को, ठीक है, पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं ये, ए है इसका आंसर। देखिए असम वैभव, असम वैभव सम्मान के बारे में, यह असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और इस पुरस्कार के तहत या सम्मान के तहत पाँच लाख रुपए की नगद पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। इसके अलावा पुरस्कार प्राप्तकर्ता अपने पूरे जीवन काल में सरकारी खर्च पर चिकित्सा उपचार का लाभ प्राप्त कर सकता है। सोलह जनवरी 2024 को देश के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई को इस पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के तहत व्यक्तिगत श्रेणी में कितनी सम्मान राशि प्रदान की जाती है? ये दो श्रेणियों में दिया जाता है, व्यक्तिगत श्रेणी और संस्थागत श्रेणी। व्यक्तिगत श्रेणी में जो सम्मान राशि है वो है पाँच लाख रुपए। बी है इसका आंसर। तो इस पुरस्कार की घोषणा जो है हर साल तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर की जाती है। और प्रमाण पत्र के अलावा इन पुरस्कारों में एक संस्थान के लिए अगर संस्थान को मिला है तो इक्यावन रुपये, इक्यावन लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है और किसी व्यक्ति को मिला है तो पाँच लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है नगद पुरस्कार। अब एक प्रश्न ये है, पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तो पराक्रम दिवस मनाया जाता है तेईस जनवरी को। ए है इसका आंसर। देखिए भारत में सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 2021 से तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। किसकी जयंती के उपलक्ष्य में? Netaji Subhash Chandra Bose. Question number four पर आ जाइए। पंद्रह से बीस जनवरी 2024 के मध्य उन्नीसवां गुट निरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? कहाँ हुआ है ये? मालदीव, सिंगापुर, कंपाला, युगांडा या नई दिल्ली, भारत? उन्नीसवां गुट निरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन ये हुआ युगांडा में, युगांडा के कंपाला में। बी है इसका आंसर। तो पंद्रह से बीस जनवरी 2024 के मध्य उन्नीसवां गुट निरपेक्ष शिखर आंदोलन शिखर सम्मेलन युगांडा के कंपाला में आयोजित हुआ और इस सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधित्व मंडल का जो नेतृत्व किया केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया, डॉक्टर एस जयशंकर ने नेतृत्व रह गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। इंदिरा आवास योजना का नाम बदलकर प्रधानमंत्री आवास योजना कब किया गया था?
इंदिरा आवास योजना 1985 की है, जिसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया वर्ष 2015 में। सी है इसका आंसर। तो प्रधानमंत्री आवास योजना को इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता है, जिसे साल उन्नीस में शुरू किया गया था इसको, और इसका नाम बदलकर पीएम आवास योजना या प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया वर्ष 2015 में। और इसी के अंतर्गत हैं प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, मतलब इसकी उप योजनाएँ हैं वो। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। चौदह जनवरी 2024 को संपन्न फुटबॉल प्रतियोगिता स्पेनिश सुपर कप 2022 2023-24 का खिताब किस फुटबॉल क्लब ने जीता? Spanish super cup football tournament है ये जाना माना, ये जीता है रियल मैड्रिड ने, और किसको हराकर जीता है? बार्सिलोना को, यानी बार्सिलोना हो गया उपविजेता। तो स्पेनिश सुपर कप फुटबॉल प्रतियोगिता तेईस चौबीस ये आयोजित की गई थी दस से चौदह जनवरी दो हज़ार चौबीस के मध्य, और ये इसका चालीसवां संस्करण था। मेजबान देश यानी जहाँ ये हुई सऊदी अरब में, और शहर जहाँ ये हुई सऊदी अरब के रियाद में। रियल मैड्रिड जीता है विजेता, तेरह बार जीता चालीस में से, और उपविजेता रहा बार्सिलोना। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। वर्ष 2024 में अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के भारत दौरे के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, हाल ही में अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम आई थी भारत दौरे पर। पहला स्टेटमेंट है, 11 से 17 जनवरी 2024 के मध्य अफगानिस्तान क्रिकेट टीम भारत दौरे पर रही। इस दौरे पर दोनों टीमों के मध्य आयोजित तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला में भारत ने तीन शून्य से जीती। ठीक है, टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला जो है, तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला भारत ने जीती तीन शून्य से, यानी तीनों के तीनों मैच भारत ने जीते। इस श्रृंखला में भारत के Shivam Dube player of the series चुने गए। श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट भारत के मोहम्मद शमी ने लिए। देखिए, पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, चौथा वाला गलत है। ठीक है, मोहम्मद शमी ने नहीं बल्कि अक्षर पटेल ने लिए, वो तो खेले भी नहीं। तो सर्वाधिक रन 124 बनाए शिवम दुबे भारत, सर्वाधिक विकेट लिए चार अक्षर पटेल ने। तीसरे टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा ने रिकॉर्ड पांचवा शतक बनाया, नाबाद 121 रन। और श्रृंखला के तीसरे और अंतिम टी ट्वेंटी मैच में भारत और अफगानिस्तान के मध्य मुकाबला जो है वो टाई हो गया, 212 212। ठीक है, ये कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं। बाद में सुपर ओवर खेला गया, वह भी टाई हो गया। पुनः दूसरा ओवर खेला गया जिसमें भारत ने पाकिस्तान को पराजित करके तीसरा टी ट्वेंटी मैच जीता।
क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित पहला गौ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में। डी है इसका आंसर। केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है गो अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में बनाया जा रहा है। इसके निर्माण की जो निर्माण लागत राशि है वह है चौंसठ करोड़ रुपए और इसका निर्माण राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत किया जा रहा है और यह वर्ष 2024 के अंत तक यानी इस साल के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगा, जिसमें पाँच हज़ार आवारा मवेशियों को संरक्षण मिलेगा या बेसहारा कह लो। क्वेश्चन नंबर नाइन, जनवरी 2024 में केंद्र सरकार ने किसे विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है? यही नियुक्त किए हैं डब्ल्यूटीओ में भारत के नए राजदूत, इनका नाम है Senthil Pandian. Option number B है इसका आंसर। और सेंथिल पांडियन जो है वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं और इस पद पर इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? तीन वर्ष का होगा। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष सोलह जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है। बी है इसका आंसर। देखिए, स्टार्टअप इंडिया भारत सरकार की प्रमुख पहल है जिसे सोलह जनवरी 2016 को शुरू किया गया था। इसी के उपलक्ष्य में सोलह जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मानव तस्करी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? मानव तस्करी जागरूकता दिवस मनाया जाता है ग्यारह जनवरी को। ठीक है, मानव तस्करी जागरूकता दिवस प्रत्येक वर्ष ग्यारह जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस एक ऐसे अपराध की ओर ध्यान आकर्षित करता है जो दुनिया भर में मानव जीवन, परिवारों और समुदायों पर स्थायी प्रभाव डालता है। उद्देश्य मानव तस्करी से पीड़ितों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके अधिकारों को बढ़ावा देना तथा उनकी रक्षा करना। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को। तो हर साल दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का मकसद है दुनिया भर में हिंदी का प्रचार प्रसार करना। और आपको याद हो तो भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें बाईस भाषाएँ हैं, उस बाईस भाषाओं में हिंदी भाषा का भी उल्लेख है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस को पंडित हरिराम द्विवेदी जी का निधन हो गया। इनका कौन थे ये? शास्त्रीय गायक, बांसुरी वादक, इतिहासकार, कला एवं साहित्यकार, कवि एवं साहित्यकार। इसका आंसर भी कवि एवं साहित्यकार थे पंडित हरिराम द्विवेदी। तो कौन थे ये? भोजपुरी और हिंदी के प्रसिद्ध कवि और साहित्यकार थे। चर्चा में क्यों? आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस को निधन हो गया इनका। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जनवरी दो हज़ार चौबीस में किसे प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन अवार्ड या सम्मान या पुरस्कार प्रदान किया गया? प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये। इन्हीं को प्रदान किया गया है और इनका नाम है professor B R Kamboj. A है इसका आंसर।
M S Swaminathan award. तो professor B R Kamboj, Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं ये ये नाम याद रखिएगा। और हाल ही में आपको याद हो तो एम एस स्वामीनाथन को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है अन्य चार व्यक्तियों के साथ, यानी कुल पाँच व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। और एम एस स्वामीनाथन का हाल ही में 28 सितंबर 2023 को निधन हो गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। प्रत्येक वर्ष ब्रेल लिपि के आविष्कारक डैश की जयंती के उपलक्ष्य में चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। यहाँ क्या आएगा? Mark Braille, Maurice Braille, Louis Braille या मरियम ब्रेल? लुई ब्रेल, ठीक है, बी है इसका आंसर। तो प्रत्येक वर्ष ब्रेल लिपि के आविष्कारक लुई ब्रेल की जयंती के उपलक्ष्य में कब? चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। लुई ब्रेल ने 1824 में ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को उष्णकटिबंधीय चक्रवात अल्वारो ने कहाँ आघात किया? चीन, मेडागास्कर, भारत या मालदीव? कहाँ आघात किया, कहाँ तबाही मचाई इसने? इसने तबाही मचाई है मेडागास्कर में भी है इसका आंसर। देखिए, एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को उष्णकटिबंधीय चक्रवात अल्वारो ने मेडागास्कर के मोरोम्बो में आघात किया और मोरम्बो में इस चक्रवात से सोलह हज़ार लोग, सोलह हज़ार से अधिक लोग प्रभावित हुए। इस चक्रवात की जो उत्पत्ति हुई थी वो हुई थी इकतीस दिसंबर 2023 को मोजाम्बिक चैनल हिंद महासागर में। तो क्या होते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात? ये तो ज्योग्राफी की टेस्ट सीरीज में कई बार पढ़ाया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ऑस्ट्रेलियाई महिला क्रिकेट टीम का भारत दौरे के संबंध में तेईस चौबीस। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम आई थी भारत में, तो इससे रिलेटेड यहाँ चार स्टेटमेंट हैं, मोटा मोटा याद रखिए। इक्कीस दिसंबर 2023 से 9 जनवरी 2024 तक ऑस्ट्रेलियाई महिला क्रिकेट टीम भारत दौरे पर रही। पहला स्टेटमेंट तो ये हो गया। इस दौरे में भारत और ऑस्ट्रेलिया महिला क्रिकेट टीम के बीच एक टेस्ट मैच, तीन एक दिवसीय मैच और तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला आयोजित हुई। एकमात्र टेस्ट मैच भारत ने ऑस्ट्रेलिया को आठ विकेट से पराजित करके जीता। तीन एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला में ऑस्ट्रेलिया की Phoebe Phoebe Litchfield player of the series चुनी गई। तीसरा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है? एकमात्र टेस्ट मैच भारत ने ऑस्ट्रेलिया को आठ विकेट से पराजित करके जीता। इसका मतलब है कि भारत की जो महिला क्रिकेट टीम है इन दोनों फॉर्मेट में हार गई, ओडीआई में भी हार गई होगी और टी ट्वेंटी मैचों में भी हार गई होगी। केवल एक जो टेस्ट मैच था वो जीता भारत की महिला क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम को हराकर। ये करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, दूसरा भी करेक्ट है, तीसरा भी करेक्ट है, चौथा भी करेक्ट है, ये सारे के सारे करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा।
तो एक टेस्ट मैच का परिणाम, भारत ने ऑस्ट्रेलिया को आठ विकेट से पराजित करके टेस्ट मैच जीता। और तीन एक दिवसीय मैचों का परिणाम, यानी तीन जो ओडीआई खेले गए, उसमें ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने भारत की महिला की क्रिकेट टीम को तीन शून्य से हरा दिया। जो तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला थी, वो एक जीती भारत की महिला क्रिकेट टीम ने और दो जीती ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने। तो इतना मोटा मोटा याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रही रतले जल विद्युत परियोजना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? लद्दाख में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर और राजस्थान में। रतले जल विद्युत परियोजना है जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में स्थित है। बी है इसका आंसर। देखिए क्यों है चर्चा में। जनवरी 2023 में राजस्थान ऊर्जा विकास और आईटी सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा रतले जल विद्युत परियोजना से 850 मेगावाट बिजली खरीदने के कारण है ये चर्चा में रतले जल विद्युत परियोजना या Ratle hydro electric power corporation limited. Ratle जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में स्थित है और Ratle hydro electric power corporation limited जो है वो एनएचपीसी लिमिटेड और Jammu Kashmir state power development corporation की एक संयुक्त उद्यम कंपनी है। सेकंड लास्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। चार जनवरी 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ लखनऊ में कितने पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया? यूपी की राजधानी लखनऊ में कितने पीएम श्री स्कूल खोले गए हैं? शुभारंभ किया उनका 928, 928, ये संख्या याद रखिएगा, डी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश में पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ चार जनवरी 2024, शुभारंभ स्थल है लखनऊ। शुभारंभ किया किसने? केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने योगी आदित्यनाथ के साथ मिलकर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और अंतिम प्रश्न है ये। प्रश्न क्या है? दिसंबर 2023 में भारत कौशल विकास रिपोर्ट 2024 का अनावरण किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य काम करने के लिए सबसे पसंदीदा राज्य बनकर उभरा है? केरल, महाराष्ट्र, गुजरात या उत्तर प्रदेश? देखिए इसका आंसर है केरल, ऑप्शन नंबर बी। तो भारत कौशल रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में समग्र युवा रोजगार क्षमता में सुधार हुआ है और इक्यावन दशमलव दो पाँच प्रतिशत तक पहुँच गया है। ठीक है, रिपोर्ट तो यही कहती है। तो बी है इसका आंसर। भारत कौशल रिपोर्ट 2024 के अनुसार काम करने के लिए सबसे पसंदीदा राज्य केरल। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये Current Affairs की, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।